Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको वन टू ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारा सा जंप सूट बनाना सिखा रहे हैं, जिसमें हमने इस फ्रंट से ओपन किया है। इसमें काज और बटन कर देते हैं। 75 सेंटीमीटर हमने इसमें फैब्रिक लिया है और बीच में इसमें डोरी डाल दी है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए योक के लिए फ्रेंड्स, ये हमने दो पीस ले लिए हैं, जिसकी लेंथ नाइन इंच है और चौड़ाई में ये सिक्सटीन इंच है। अब हम इसको डबल कर लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर हमारी हो गई है। शोल्डर हमें इसका फोर इंच रखना है और आर्म होल हमें इसका फाइव इंच रखना है। ऐसे करते हुए हम इसमें सीधा निशान लगा लेते हैं। यहाँ से अब हमें इसको चकोर कर देना है। आर्म होल में हमें इसमें गोलाई कर देनी है। नेक की चौड़ाई हमें टू इंच रखनी है और लेंथ में इसको थ्री इंच रखना है। अब हम इसमें गोलाई कर देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें इसमें डोरी डालनी है बीच की साइड में, तो इस जगह से हम इस हिस्से को कम कर लेते हैं क्योंकि चेस्ट हमें कम रखनी है और बीच से डोरी की वजह से हमें ज़्यादा रखना है। हल्की सी गोलाई हम नीचे की साइड से भी कर देते हैं क्योंकि साइड में से हमारी चौड़ाई करने की वजह से नीचे से ये हल्का सा ज़्यादा हो जाता है, इसलिए हम इसको cutting कर लेते हैं। शोल्डर हमें इसका ढालदार रखना है, हल्की सी cutting कर देते हैं क्योंकि शोल्डर हमारे ढालदार होते हैं, इससे इसकी शेप अच्छी आती है। दो पीस यहाँ पर हमने ले लिए हैं इसके, जिसकी चौड़ाई 18 इंच है और लेंथ में ये 12 इंच है। अब हम इसको ऐसे करते हुए डबल कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए फोर लेयर इसकी हो गई है। अब हमें जुड़ा हुआ जो हमारा हिस्सा है उससे अपने योक को मिला लेना है और उसकी बराबर यहाँ से हमें आसन की चौड़ाई माप लेनी है। 1.5 इंच की आसन की हमें चौड़ाई रखनी है और लंबाई में हमें इसको 8 इंच रखना है। हम इस पर सीधा निशान लगा देते हैं। यहाँ से हमें इसको चकोर कर देना है। अब हमें इसमें गोलाई कर देनी है। इस जगह से आसन की हम मोहरी के लिए टू इंच कट कर देते हैं और बाकी की मोहरी अपनी छोड़ देते हैं। वन इंच नीचे की मोहरी हम फोल्ड करने के लिए निशान लगा लेते हैं। अब हमें इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर इसको cutting कर देना है। फोल्ड हम इसलिए करते हैं क्योंकि नीचे की साइड से हमारा कम हिस्सा होता है, ऊपर की साइड से ज़्यादा होता है, इसलिए ये फोल्ड करके बिल्कुल बराबर आ जाता है। अब आसन की भी हम cutting कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी शॉर्ट cutting हो गई है नीचे की साइड की जंप सूट की और ये योक हमारे cutting हो गए हैं। अब हम एक पीस इसमें से अलग कर देते हैं और एक पीस को हम डबल कर लेते हैं और बीच से उसको कट कर देते हैं।
ये हमारे दोनों पीस कट कर तैयार हो गए हैं। अब हमें एक पट्टी लेनी है इस साइड में लगाने के लिए और दूसरी पट्टी इस साइड में हमें लगानी है, जिसकी चौड़ाई हमने टू इंच ली है और लेंथ में आप इसके बराबर ले सकते हैं, योक के बराबर। इसको हमें फोल्ड करके लगाना है। यहाँ पर ये हमने वन इंच की पाइपिंग ले ली है। फ्रेंड्स, पाइपिंग आप जब भी लगाएं तो उसको फुल रेब की पाइपिंग हमें काटनी चाहिए, जिससे ये अच्छी लगती है। अब ये फ्रंट के योग में हम पट्टी लगा रहे हैं, इसको हमें डबल करके लगाना है। एक साइड में हमें इसको डबल करके लगाना है, दूसरी साइड में फोल्ड करके लगाना है। अब हम सभी फैब्रिक इसके नीचे की साइड को करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा लेते हैं। एक्स्ट्रा फैब्रिक हमें कट कर देना है। अब हम इसको फोल्ड कर लेते हैं और इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। ये यहाँ पर हमने इसमें सिलाई लगा ली है, पट्टी को अपनी सेट कर लिया है। अब दूसरी साइड की पट्टी हम लेते हैं और इसको हमें ऐसे करते हुए खुली हुई लगानी है। अब हमें इसको ऐसे करते हुए नेल से अंदर का फैब्रिक सेट कर देना है और फोल्ड करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा देनी है। फ्रेंड्स, ये जो पट्टी हम लगा रहे हैं इसमें हमें बटन लगाने हैं और जो ऊपर की पट्टी है उसमें काज करने हैं। आ, आप आई हुक भी कर सकते हैं। इस पट्टी में आपको आई बनानी है, जो दूसरी पट्टी है उसमें हुक लगाने हैं। अब हम दोनों पीस एक दूसरे के ऊपर रख देते हैं। जिसमें हमने एक्स्ट्रा पीस लगाया है उसको नीचे की साइड को करके रखना है और इस पर एक कच्ची सिलाई लगा देते हैं। अब हमें दोनों योक के पीस अपने ले लेने हैं और इसको काट कर बराबर कर लेना है, जो थोड़ा बहुत हमारा एक्स्ट्रा हुआ है क्योंकि हमने इसमें बीच में पट्टी लगाई है तो इससे बैक साइड का पीस हमारा थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है और फ्रंट साइड का थोड़ा सा कम हो जाता है। हमें दोनों पीस को अपने काट कर बराबर कर लेना है। सिर्फ थोड़ा सा पीस ही हमें इसमें कट करना है। सभी जगह से हम अपनी शेप फ्रंट पीस के बराबर कर लेते हैं बैक साइड की। दोनों पीस हमारे बराबर हो गए हैं। अब हम इसके शोल्डर पर सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे हम स्लीव्स या पाइपिंग वगैरह लगाते हैं तो इससे ये साइड से उधड़ते नहीं हैं। अब हम आर्म होल की पट्टी लगा रहे हैं। पट्टी को हमें डबल कर लेना है और आर्म होल में लगा लेना है। फ्रेंड्स, ये अंदर की साइड को फोल्ड करने वाली हमने पट्टी लगाई है तो इसको हम ढीली ढीली सी छोड़ते हुए लगाते हैं। किसी भी जगह से हमें इसको खींचना नहीं है, नहीं तो ये अंदर की साइड को फोल्ड होने के बाद झोल आएगा। अब हमें इसमें कट लगा देने हैं हल्के हल्के से। अब सब फैब्रिक हमें इसी पट्टी के नीचे करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा देनी है।
अंदर का फैब्रिक भी हमें इसके बिल्कुल बराबर लेना चाहिए, इससे हमारी पट्टी या पाइपिंग में बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आती है। एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट कर देते हैं और इसको इस साइड पर फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देते हैं। किनारे पर हमें पट्टी के सिलाई लगानी है। इस तरीके से आप किसी भी चीज़ में पट्टी लगा सकती हैं, आपकी पट्टी में बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आएगी। अब दूसरे आर्म होल में भी और नेक में भी हम इसी तरीके से पट्टी लगा लेते हैं। यहाँ से जब हम नेक में लगाएंगे तो फ्रंट से हम इसको खोल लेते हैं और इसको डबल करते हुए यहाँ पर लगा देते हैं। फ्रंट से हमें इसको शुरू करनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी सभी पट्टी लगकर तैयार हो गई हैं। ये हमारी शॉर्ट के पीस हैं, हमने दोनों पीस मिलाकर रख लिए हैं। इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। अब हम इसमें गोलाई के हिस्से में हल्के हल्के से कट लगा लेते हैं। कट लगाते समय ध्यान रखिए कि आपकी सिलाई कटे नहीं। अब जिस साइड में हमें सिलाई लगानी है, ऊपर की साइड, उसी साइड में हमें नीचे की साइड सब फैब्रिक कर लेना है। एक पैर की सिलाई हम इसके बराबर में और लगा देते हैं। फ्रेंड्स, ये सिलाई लगाने से इसका लुक बिल्कुल रेडीमेड जैसा हो जाता है और बीच का आसन बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। अब हमें दूसरे पीस को भी मिला लेना है और इस पर भी आसन पर ऐसे ही हमें सिलाई लगा लेनी है। दोनों साइड के आसन पर हमने इसके सिलाई लगा ली है। अब हमें मोहरी को फोल्ड करना है। फ्रेंड्स, अगर आपसे सीधी मोहरी मोड़ने में परेशानी होती हो तो आप उस पर वन इंच का पहले स्केल से निशान लगा लीजिए, उसके बाद इतनी ही मोहरी को फोल्ड कर लीजिए। इस पर भी यहाँ पर हमें इसके बराबर में एक सिलाई एक पैर की और लगानी है, इसी सिलाई के बराबर में, जिससे इसमें बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आ जाती है और रेडीमेड का लुक आ जाता है, जिससे ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। ये हमने दोनों सिलाई लगा दी है। इस साइड की मोहरी में भी हमें ऐसे ही सिलाई लगाकर तैयार कर लेना है। दोनों मोहरी हमने मोड़ कर तैयार कर ली है। अब हम शॉर्ट को ऐसे कर लेते हैं और जो नीचे का हमारा आसन है उसमें सिलाई लगा देते हैं मोहरी को मिलाते हुए। नीचे की साइड से हम पक्का कर लेते हैं। उसके बाद हमें दूसरी साइड तक इस सिलाई को ले जाना है। फिर नीचे की साइड से पक्का करते हुए वापस इस सिलाई को ले आना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे बच्चों के फैब्रिक जल्दी से, बच्चों के कपड़े जल्दी से उधड़ते नहीं हैं। इस साइड में हमें हल्का सा कट लगा लेना है और इस साइड में भी हल्का सा कट लगाना है ताकि हमें इसके सेंटर का पता चल जाए। अब हमने ये अपने योक के पीस लिए हैं, इसमें भी हम साइड की फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। इसमें हमें सिर्फ थोड़ी-थोड़ी सी फिटिंग की सिलाई लगानी है। यहाँ पर भी हम इसमें डबल सिलाई लगा देते हैं।
इस साइड में भी हमें ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है। अब हम शॉर्ट पे जो हमने कट लगाया हुआ था और ये साइड की सिलाई योक की हमारी है, इसको मिला लेते हैं बराबर। और ऐसे करते हुए हमें इसमें चारों तरफ सिलाई लगाकर योक को और शॉर्ट को एक साथ जोड़कर तैयार कर लेना है। कोई सा भी फैब्रिक हमें खींचना नहीं है, दोनों फैब्रिक को बराबर करते हुए हमें इसके बीच में सिलाई लगानी है। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये हमने एक सीधी पट्टी ली है, इसको हम यहाँ से फोल्ड कर लेते हैं। इसकी चौड़ाई 1.5 इंच है। अब हमें दोनों पीस के अपने योक के और शॉर्ट के बराबर में इस साइड भी इस पट्टी को फोल्ड करके लगाना है और दोनों साइड से फोल्ड करते हुए दूसरी साइड पर इस पट्टी को ले आना है। पहले एक साइड से हम इस पट्टी को लगा देते हैं। ये देखिए, यहाँ से हमने पट्टी को अपनी लगा लिया है। अब हम इस साइड से भी इसको फोल्ड कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये पट्टी हमें सीधी साइड पर लगानी है जंप सूट के, क्योंकि हमें इसमें डोरी डालनी है। ऐसे हम दोनों साइड में अपनी पट्टी को लगाकर ये देखिए तैयार कर लिया है। ये बीच से इसका खुला हुआ हिस्सा है। फ्रेंड्स, ये हमने रेडीमेड डोरी ली है जो आपको आसानी से मार्केट में मिल जाए। यह डोरी आपको दो से तीन रुपये मीटर तक मिल जाएगी। अब हम डोरी को बीच में पिरो देते हैं इसके और दूसरी साइड को निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको डोरी नहीं मिलती है तो आप कपड़े की डोरी सीकर भी इसके अंदर डाल सकती हैं। अब हमें बेबी के हिसाब से इसकी फिटिंग कर लेनी है और यहाँ पर ऐसे करते हुए इसको बांध देना है। चुन्नटें आप अपनी बेबी के मेजरमेंट लेकर उसकी चौड़ाई के हिसाब से इसमें सेट कर सकती हैं। ये दो लुप्पी हमने ली हैं जिसकी चौड़ाई भी थ्री इंच है और लंबाई में भी ये थ्री इंच है। हमें इसको ऐसे डबल कर लेना है और नीचे का हिस्सा उठाते हुए बीच में इसके कर लेना है। ये देखिए, ऐसे हमारी ये लुप्पी तैयार हो गई है। दूसरी साइड में भी लुप्पी को हमें ऐसे ही लगा लेना है। दोनों लुप्पी हमने लगा ली है। अब हम इसको पलट लेते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितना प्यारा सा हमारा ये जंप सूट बनकर तैयार हो गया है। फ्रंट से ये ओपन है। आप इसमें काज बटन भी कर सकती हैं और आई हुक भी कर सकती हैं। ऐसे हमें इसमें ऊपर की साइड बटन लगा देने हैं। आई हुक के बाद भी आप ऊपर की साइड इसमें बटन लगा सकती हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।